नमस्कार, आपके साथ मैं Reena Jha Baliyan. स्कूल खुल चुके हैं, यानी कि स्कूल चले हम। जी हाँ, मार्च के महीने से स्कूल कॉलेजेस बंद है। अभिभावकों को, स्टूडेंट्स को इंतजार था इस बात का कि आखिर स्कूल कब खुलेंगे और फिर से वो उसी मस्ती के साथ, उसी लगन के साथ पढ़ाई कर सकते हैं। कोरोना महामारी के खत्म होने का इंतजार किया जा रहा था, लेकिन क्योंकि महामारी लगातार जारी है, वैक्सीन क्योंकि अभी तक तैयार नहीं हुई है, ये जीवन है और जीवन में निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। इसी सोच के साथ सरकार ने ये कदम उठाया और अनलॉक पांच में स्कूल को खोल दिया गया है। लेकिन पेरेंट्स, स्टूडेंट्स के जहन में कई कंफ्यूजन है स्कूल को लेकर। आपके इसी कंफ्यूजन को मैं दूर करूंगी इस वीडियो के जरिए। इस वीडियो में पूरी बारीकी के साथ, विस्तार के साथ मैं आपको बताऊंगी कि कहां पर स्कूल खुले हैं, कौन सी राज्य सरकार ने स्कूल को लेकर फैसला ले लिया है कि स्कूल को खोला जाएगा और कहां पर कितने दिनों बाद स्कूल खुलेगा और या फिर बंद अभी भी रहने वाले हैं। तो इसीलिए, क्योंकि इसी से जुड़े हुए कई सवाल मेरे पास आए, आप जानना चाहते थे स्कूल से रिलेटेड जो जवाब है वो मैं आपको इसी वीडियो के जरिए दे रही हूँ। बारीकी के साथ सुनिएगा, हर एक राज्य के साथ मैं आपको जवाब दे रही हूँ। दरअसल कोरोना वायरस के संकट के बीच देश के कई राज्यों ने नौवीं से बारहवीं यानी कि नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के लिए जो स्कूल हैं वो खोल दिए हैं और कई जगहों पर यानी कि आज से उन्नीस तारीख से स्कूल जो है वो खुल गए। ऐसे में पंजाब, उत्तर प्रदेश समेत कुछ ऐसे राज्य आंशिक रूप से जो है वो स्कूल खुले हैं। वहीं दिल्ली, पश्चिम बंगाल राज्य की बात करें तो स्कूल खोलने का भी फैसला इन्होंने नहीं लिया है। कोरोना महामारी को देखते हुए कुछ राज्य दो नवंबर से स्कूल खोलने जा रहे हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश, हिमाचल, पंजाब के जिन इलाकों में स्कूल खुले हैं वहां बच्चों और टीचरों में उत्साह साफ तौर पर देखने को मिला। कुछ तस्वीरें ऐसी सामने आई जहां टीचर्स और स्टूडेंट्स जो है वो काफ़ी खुश नजर आए इस कोरोना महामारी के दौरान, जब वो अपने घर में कहते हैं अब कहीं ना कहीं वो थोड़े से फ्री ज़रूर हुए। वहीं सरकार ने गाइडलाइन साफ शेयर की थी और ये कहा था कि आपको इन्हीं नियमों के साथ स्कूल को खोलना है, स्कूल प्रशासन से कहा गया था और बच्चों को भी उसे फॉलो करना है। उत्तर प्रदेश के नोएडा में भी कुछ स्कूल खुले हैं, लेकिन कई स्कूल जो है 21 अक्टूबर से खुल रहे हैं। कई स्कूल अभी नहीं खोले गए हैं, यानी कि यहाँ पर एक जोन बनाया गया है सरकार की तरफ से जिन जिन राज्यों ने स्कूल खोलने का फैसला लिया है। सोमवार को जो स्कूल खुले उन्होंने पहले पूरी तैयारी कर ली थी कि किस तरीके से नियमों का पालन करना है। महाराष्ट्र सरकार ने, महाराष्ट्र की बात करें, महाराष्ट्र सरकार ने दिवाली के बाद ही इस पूरे मामले पर स्कूल खोले जाने पर विचार करने का निर्णय लिया है। इसीलिए महाराष्ट्र में फिलहाल स्कूल बंद रहेंगे। यहाँ कोरोना के हालातों की समीक्षा की जाएगी, उसके बाद ही इस पर फैसला लिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं आंध्र प्रदेश की।
आंध्र प्रदेश में राज्य सरकार ने 2 नवंबर तक स्कूल बंद रखने का निर्णय लिया है, यानी कि अभी भी आंध्र प्रदेश में स्कूल नहीं खुले हैं। इसके अलावा अब गुजरात की बात कर लेते हैं। गुजरात सरकार ने भी दिवाली के बाद समीक्षा करने की बात कही है, यानी कि गुजरात में भी अभी स्कूल नहीं खुले हैं। इन राज्यों में कोरोना के लेकर, कोरोना को लेकर जो है वो स्थिति पहले देखी जाएगी, उसके बाद ही इस पर फैसला किया जाएगा। अब आप आ जाइए हरियाणा में। अगर आप हरियाणा में रहते हैं तो ये भी जानकारी आप लोगों के लिए ज़रूरी है कि हरियाणा में स्कूल खुले हैं या नहीं खुले हैं। हरियाणा की बात करें तो नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के लिए 21 सितंबर से ही राज्य में इसकी अनुमति दे दी गई थी। फिलहाल यहाँ 15 अक्टूबर से सिक्स स्टैंडर्ड से ट्वेल्थ तक की कक्षाओं को शुरू किया गया, यानी कि हरियाणा में भी स्कूल खुल चुके हैं। लेकिन इसमें अभिभावकों की अनुमति यानी कि पेरेंट्स की परमिशन जो है वो ज़रूरी है और गाइडलाइन का भी पालन करना ज़रूरी है। अब आप आ जाइए पश्चिम बंगाल यानी कि ममता बनर्जी के राज्य में। यहाँ पर स्कूल खोलने को लेकर कोई फैसला फिलहाल अभी राज्य सरकार ने नहीं लिया है। राज्य के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि 15 नवंबर के बाद ही राज्य स्कूल खोलने को लेकर फैसला ले सकता है। अब उत्तराखंड की बात कर लेते हैं, पहाड़ी राज्य, जहां पर 2 नवंबर से आ, स्कूल जो है वो खुलने जा रहे हैं, लेकिन यहाँ 10वीं और 12वीं के कक्षा के लिए ही स्कूल खुलेंगे और अन्य कक्षाओं के लिए बाद में विचार किया जाएगा। 10वीं और 12वीं के बच्चे किस तरीके से रूल को फॉलो कर रहे हैं या फिर स्कूल रूल को फॉलो करवा रहा है या नहीं करवा रहा है, यानी कि स्थिति को देखकर 10वीं और 12वीं की पढ़ाई किस तरीके से होगी उसे देखते हुए बाकी अन्य कक्षाओं के बारे में सरकार फैसला लेगी। अब आप आ जाइए तमिलनाडु। तमिलनाडु में अभी स्कूल नहीं खुले हैं और अभी खोलने पर विचार भी नहीं किया जा रहा है, क्योंकि तमिलनाडु ही ऐसा राज्य है जब हमने देखा था किस तरीके से तेजी से मामले कोरोना के बढ़ रहे थे। पुदुचेरी की बात करें तो 8 अक्टूबर से ही कक्षा 9 से 12 तक के स्कूल जो हैं वो खोले जा चुके हैं। पुदुचेरी की सरकार ने पहले ही फैसला इस पर ले लिया था। यहाँ नौवीं और ग्यारहवीं की कक्षाएं सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को होंगी और दसवीं और बारहवीं की कक्षाएं जो है मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को लगेंगी। यानी कि पुदुचेरी की सरकार ने जिस तरीके से डिसीजन लिया है स्कूल खोलने का, उस पर इस तरीके से विचार किया गया कि हम ऑल्टरनेट डेज में क्लासेस को बांट देते हैं ताकि बच्चों की संख्या जो है स्कूल के अंदर कम रहेगी और बच्चे कम संख्या में स्कूल आ पाएंगे, उसमें ज़्यादा भीड़ नहीं होगी। कर्नाटक की बात करें और छत्तीसगढ़ की बात करें तो अभी इन दोनों ही राज्यों में राज्य सरकार ने स्कूल नहीं खोलने का फैसला किया है।
महाराष्ट्र, कर्नाटक जैसे राज्यों ने भी अभी स्कूल नहीं खोले हैं। लेकिन जिन राज्यों में स्कूल खोला गया है, वहाँ नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों को बुलाया जा रहा है, यानी कि नौवीं से नीचे की जो क्लासेस हैं, उन्हें अभी अलाउ नहीं किया गया है। यूपी में स्कूल को भी दो शिफ्ट में किया जा रहा है, यानी कि मॉर्निंग एंड इवनिंग शिफ्ट लगाई जा रही है और कई जगहों पर तीन तीन घंटे के लिए क्लासेस दी जा रही है और जो ब्रेक लिया जा रहा है, उस ब्रेक में सैनिटाइजेशन किया जाता है। पंजाब ने भी अभी यहाँ पर कंटेनमेंट जोन में स्कूलों को बंद ही रखा है, क्योंकि कंटेनमेंट जोन में अभी खतरा ज़्यादा रहता है, रिस्क ज़्यादा रहता है, इसलिए वहाँ पर इस तरीके का फैसला लिया गया है। स्कूलों को सिर्फ तीन घंटे के लिए ही खोला जा रहा है। देश में आपको बता दें कि मार्च के महीने से ही किस तरीके से स्कूल कॉलेजेस बंद थे और इसे लेकर बंद किए गए थे ताकि बच्चों में संक्रमण ना फैल सके, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं ये नौनिहाल, जिन्हें इतनी समझ नहीं होती है कि आपको नियमों का पालन कैसे करना है, कैसे आपको उचित दूरी रखनी है। इसीलिए इसीलिए इतना समय लगा है स्कूल को खोलने में। लेकिन क्योंकि अब ज़्यादा समय हो गया था और जो सीनियर क्लासेस हैं उनकी पढ़ाई काफ़ी टफ हो जाती है, जो कि सेल्फ स्टडी नहीं कर पाती और कई जगहों पर जो ऑप्शन है, टेक्नोलॉजी इतनी हाई नहीं है, कई बच्चों के पास जो ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करने की फैसिलिटी नहीं है। इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने ये फैसला लिया और जैसा कि मैंने विस्तार के साथ आपको जानकारी दी है हर एक राज्य के साथ कि कहाँ पर क्या डिसीजन लिया गया है। उम्मीद करती हूँ जो क्वेरीज होंगे आपके जहन में अब तक वो सॉल्व हो गए होंगे। अगर फिर भी कुछ आपका कहना है इस पूरे मुद्दे को लेकर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को, यूट्यूब चैनल को, और बेल आइकॉन आप ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो क्रिएट करूँ आप लोगों को फटाफट से नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और आप लोग अपडेटेड रहें। फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए और अपने कमेंट ज़रूर शेयर कीजिएगा। नमस्कार।